नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप। दोस्तों आज हम बात करेंगे इस हथेली के बारे में। दोस्तों इस हथेली में दोस्तों जानेंगे क्यों यह परेशान है, क्या कारण है इनके हाथ से अचानक धन चला गया, मान सम्मान की कमी हो गई और इस समय धन का भी बहुत ज़्यादा अभाव है। तो दोस्तों देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूं आपको, यह जीवन रेखा है इस प्रकार से, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ से निम्न मंगल से एक रेखा इस प्रकार से काट रही दोस्तों, मस्तिष्क रेखा काट रही है और भाग्य रेखा को और जीवन रेखा को। दोस्तों जब किसी जातक के पास इस प्रकार से रेखा बन जाती है हथेली में दोस्तों, तो ऐसे व्यक्ति को आर्थिक परेशानी, मानसिक परेशानी और भाग्य रेखा जब काटती है तो धन की परेशानी होती है। अगर देखेंगे कई बार किसी किसी जातक में देखेंगे आप, यहाँ पर भी रेखा कट रही है, किसी जातक की हथेली में भी इस प्रकार कुछ चिन्ह होता है दोस्तों, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, ऐसा व्यक्ति जीवन में काफ़ी परेशानियों का सामना कर रहा होगा दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे इनके साथ क्या हुआ है, यह भाग्य रेखा इस प्रकार से गई है। अब इस प्रकार से भाग्य रेखा टूट गई है दोस्तों। पहले यह अच्छा खासा धन अर्जित कर रहे थे, लेकिन अचानक से भाग्य रेखा का टूट जाना और मंगल रेखा से निकलकर भाग्य रेखा काटना दोस्तों, तो यह संकेत करता है कि अचानक से इनके धन की कमी आई है और मानसिक परेशानियों का सामना करना पड़ा दोस्तों। ऐसे व्यक्ति को कंगाली से भी जूझना पड़ता है एक समय, जब इस प्रकार से जीवन रेखा से मंगल रेखा काटती हुई निकल जाती है दोस्तों। जीवन रेखा फिर मंगल रेखा है, भाग्य रेखा है, इन सब चीज़ों का समावेश हो जाता है दोस्तों काटने का, तो यह दर्शाता है कि व्यक्ति बहुत दुखी है, बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं हम बात करेंगे अनामिका उंगली के नीचे भी आप देख सकते हैं, इस एक समय सूर्य रेखा काफ़ी अच्छी थी जब इनके पास धन था, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा थी। अब देखेंगे यहाँ सूर्य रेखा काट रही है और इस प्रकार से काट रही है दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि कई बार लोगों के मन में यह प्रश्न आता है कि हमारे हाथ में सूर्य रेखा बनी है और कई वीडियो में बताया भी जाता है कि सूर्य रेखा पे क्रॉस अच्छा माना जाता है, लेकिन दोस्तों मैं बता दूं सूर्य रेखा पे क्रॉस हो सकता है आपके हाथ में भी हो, जो लोग वीडियो देख रहे हैं मेरा, तो आप समझ जाएं कि अचानक से मान सम्मान और धन की कमी आई दोस्तों, यह भी एक मुख्य कारण है इनके हाथ में। तो दोस्तों मैंने इस हाथ के बारे में जानकारी दी। अगर किसी जातक की हथेली में इस प्रकार चिन्ह है तो मानसिकता काफ़ी कमजोर होगी। अगर किसी प्रकार कोई प्रश्न रहता है दोस्तों तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।